नमस्कार किसान भाइयों। किसान भाइयों, प्याज की फसल की सीरीज़ का ये तीसरा वीडियो है। इसके पहले हमने दो वीडियो बनाए थे जिसमें आपको प्याज की फसल की बुआई से लेके कटाई तक खाद उर्वरक प्रबंधन और नर्सरी प्रबंधन की जानकारी इसके फर्स्ट वीडियो में दी थी। इसका हमने जो सेकंड वीडियो बनाया था उसमें हमने आपको प्याज की फसल की विभिन्न उन्नत किस्मों के बारे में जानकारी दी थी। और यह जो वीडियो है यह इसका थर्ड पार्ट है, यानी यह इसका तीसरा वीडियो है इस सीरीज का, जिसमें हम आपको प्याज की फसल में खरपतवार प्रबंधन की जानकारी और उसके साथ में रोग और कीटों का प्रकोप की जानकारी और उनके निवारण के बारे में जानकारी देंगे। तो वीडियो में दी गई जानकारी को आपको अच्छी तरीके से समझने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें। तो smart farmer of agriculture AJN YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। चलिए हम शुरू करते हैं।
किसान साथियों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं खरपतवार प्रबंधन की। तो खरपतवार के प्रबंधन में पहचान के लिए फसल के बाद आपके खेत में विभिन्न तरह के खरपतवार उग जाते हैं। इसके बचाव के लिए फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए आपको दो से तीन निंदाई गुड़ाई की आवश्यकता होती है। फसल की पहली गुड़ाई रोपाई के पंद्रह दिन बाद और जो दूसरी गुड़ाई है वो रोपाई के पैंतीस से चालीस दिन बाद आप करें और उसके बाद आप आवश्यकता होने पर तीसरी गुड़ाई करें। इसके अलावा यदि प्याज की फसल में खरपतवार ज़्यादा हैं और आप किसी कारणवश निंदाई या गुड़ाई नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में आप रासायनिक तरीके से खरपतवार नाशक स्प्रे करके भी खरपतवार का नियंत्रण कर सकते हैं। रासायनिक नियंत्रण के लिए आप प्याज की बुआई के बाद तीन दिन के अंदर अंदर अंकुरण से पहले ही pendimethalin thirty eight point seven C S को सात सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करें। इसके अलावा यदि आप यह समय पर नहीं कर पाते हैं तो आप अडामा कंपनी की जो डेकल हर्बिसाइड आती है, जिसका टेक्निकल प्रोपेक्विजाफॉप five percent plus oxyfluorfen twelve percent W by W इसी फॉर्म में होती हैं। इसको आप जब खरपतवार तीन से चार पत्ती की अवस्था में हो, यानी प्याज की फसल लगाने से 25 से 30 दिन के बाद आप इसको स्प्रे कर सकते हैं। यह प्याज की फसल में दोनों प्रकार के घास, संकरी पत्ती और चौड़ी पत्ती दोनों प्रकार के खरपतवार को नियंत्रित कर लेता है। इसके अलावा किसान भाइयों, आपको इसकी जो मात्रा है वो आपको दो एम एल पर लीटर पानी के अकॉर्डिंग या फिर चार सौ एम एल पर एकड़ खेत के हिसाब से रखकर छिड़काव करना है। इसमें जो दो टेक्निकल होते हैं उसमें प्रोपेक्विजाफॉप संकरी पत्ती को और ऑक्सीफ्लोराइन चौड़ी पत्ती को खत्म करता है। तो इस प्रकार आप खरपतवार नियंत्रित कर सकते हैं। आइए अब बात कर लेते हैं रोग और कीट को बारे में। कीट प्रकोप प्याज की फसल में मुख्य रूप से एक कीट लगता है जो बहुत नुकसान पहुंचाता है, जिसका नाम है थ्रिप्स। थ्रिप्स कीट छोटे और पीले और काले रंग के होते हैं, जो पत्तियों को खुरचकर रस को चूसते हैं। यह पौधों के जो नए पत्ते निकलते हैं उनमें छुपे हुए बैठे रहते हैं और रस को चूसते हैं। पत्तियों में रस की कमी होने पर किनारे जलने लगते हैं। अधिक प्रकोप होने पर पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, जिससे पौधे का विकास रुक जाता है और पौधे बीमारी ग्रसित हो जाते हैं। पौधों में बीमारी आने का एक बड़ा कारण थ्रिप्स भी रहता है। यह पत्तों को डैमेज करते हैं, जिससे क्लोरोफिल कम होता है, पौधों का प्रकाश संश्लेषण सही से नहीं हो पाता है, भोजन का संचय पूर्णतः नहीं होता है और औसतन जब इन डैमेज पत्तों पर ओस गिरती हैं तो इसमें सब फफूंद जनित, बैक्टीरिया जनित रोग उत्पन्न हो जाते हैं। इनके बचाव के लिए आपको नीले रंग के ट्रैप 20 प्रति एकड़ की दर से लगाना चाहिए। इसके रासायनिक नियंत्रण के लिए आप जो लेमड़ा साइलोथ्रिन insecticide आता है फाइव परसेंट इसी फॉर्म में, उसको आपको 120 एम एल प्रति एकड़ 150 लीटर पानी के साथ मिलाकर स्प्रे करना चाहिए। या फिर आप फिप्रोनिल फाइव परसेंट एस सी को तीन सौ एम एल पर एकड़ के अनुसार भी स्प्रे कर सकते हैं। या इसके अलावा आप स्पिनोटोरम ग्यारह दशमलव सात एस सी को भी 200 लीटर पानी के हिसाब से प्रति एकड़ छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा आप अन्य insecticide जो रस चूसक कीटों को कंट्रोल करते हैं, जैसे प्रोफेनोफॉस प्लस साइपरमेथ्रिन के साथ इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस सी फॉर्म में, या फिर लेमड़ा साइलोथ्रिन प्लस थाइमेथोक्सम जैसे कॉम्बिनेशन टेक्निकल का भी उपयोग कर सकते हैं। जैविक नियंत्रण के लिए आप 600 सौ एम एल नीम ऑयल नौ हज़ार सॉरी तीन हज़ार पी पी एम पर एकड़ की दर से भी आप स्प्रे कर सकते हैं और इसके अलावा आप ट्रैप लगा सकते हैं। इसके अलावा अन्य कीट जैसे वाइट फ्लाई, कैटरपिलर आदि भी प्याज की फसल में लगते हैं, तो उनको भी आप इन insecticide से ही नियंत्रित कर सकते हैं। 15 से 20 दिन के अंतराल में आप इनको दोबारा स्प्रे करें। प्याज की फसल में एक अन्य कीट दीमक लगता है जो जड़ों में दिखाई देता है। इसके कारण पौधे के तने और जड़ें सूखने लगती हैं, पौधे की जड़ें खत्म हो जाती हैं। इसके बचाव के लिए आप कच्ची गोबर खाद का प्रयोग ना करें, यानी कि आपको सड़ी हुई उपयुक्त खाद का ही प्रयोग करना चाहिए। सड़ी हुई गोबर का खाद का ही प्रयोग आप करें। यदि पहले से खेत में दीमक की समस्या रहती है तो कीटनाशक का बुआई के समय ही प्रयोग करें। रासायनिक नियंत्रण के लिए आप दीमक की रोकथाम के लिए आप क्लोरोपाइरीफॉस ट्वेंटी परसेंट इसी को एक लीटर प्रति एकड़ के अकॉर्डिंग 20 किलोग्राम रेत या यूरिया में मिलाकर खेत में भुरकाव करें या उसके बाद आप सिंचाई करें। इसके अलावा आप जो ग्रेन्युअल फॉर्म में जो कीटनाशक आते हैं जैसे कार्बो कार्टप हाइड्रोक्लोराइड 0.6 जी आर या फिर फिप्रोनिल 0.6 जी आर का उपयोग भी कर सकते हैं। यदि आपके खेतों में हमेशा दीमक की समस्या रहती है तब आप बुआई से पहले ही इन कीटनाशकों का भुरकाव करें या पहली सिंचाई में भुरकाव करके पानी चलाएं। जैविक नियंत्रण के लिए आप नीम की खली दो क्विंटल प्रति एकड़ की दर से बुआई से पहले खेत में मिलाने से भी दीमक का प्रकोप कम हो जाता है। इसके अलावा किसान भाइयों, यदि रोगों की बात की जाए तो प्याज की फसल में एक प्रमुख रोग झुलसा रोग, जो कि blight desease के नाम से जाना जाता है, पर्पल ब्लाइट और शीथ ब्लाइट के रूप में यह लगता है। यह रोग मुख्य रूप से वातावरण में परिवर्तन, अत्यधिक आर्द्रता, ह्यूमिडिटी यानी अत्यधिक नमी होने पर लगता है। यह खरीफ की फसल में ज़्यादा देखने को मिलता है। यह एक बैक्टीरियल फफूंदजनित रोग होता है। इसकी पहचान प्याज के पत्तों पर ऊपर की तरफ या बीच में हल्के नारंगी रंग के धब्बे बनते हैं। अधिक प्रकोप होने पर पत्ते झुलसा जाते हैं, उनमें कट लग जाता है, इसलिए इसे झुलसा रोग के नाम से भी जाना जाता है। बचाव के लिए आपको अत्यधिक नमी से बचाव, खेत में उचित जल निकासी, स्वस्थ नर्सरी का प्रयोग करना चाहिए और भंडारण हवादार भंडार गृह का चयन करना चाहिए। इसके रासायनिक नियंत्रण के लिए आपको प्याज में जब रोग के लक्षण आपको दिखाई दे तो शुरुआती अवस्था में आप जो एजोक्सास्ट्रोबिन अठारह दशमलव दो परसेंट प्लस डायफेनाकोनाजोल ग्यारह दशमलव चार परसेंट एस सी फॉर्म में आता है, उसको आप 200 सौ एम एल प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करें। इसके अलावा किसान भाइयों, आप मेटीराम 55 परसेंट या पायराक्लोस प्लस पायराक्लोस्ट्रोबिन 5 परसेंट डब्ल्यू जी को भी स्प्रे कर सकते हैं, जिसका डोज आपको 35 से 40 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी या फिर 400 ग्राम प्रति एकड़ के अकॉर्डिंग रखना चाहिए डेढ़ सौ लीटर पानी में मिलाकर। इन रासायनिक दवाइयों की संपूर्ण जानकारी आप हमारे channel smart farmer of agriculture agent YouTube channel पर जाके देख सकते हैं, जहां आपको संपूर्ण जानकारी दवाइयों के बारे में मिल जाएगी। जैविक नियंत्रण के लिए आप स्यूडोमोनास फ्लोरोसेंस को एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से रोपाई के पूर्व खेत में मिला देना चाहिए। तो किसान भाइयों, यह थी रोगों और कीटों के प्रकोप की पहचान, बचाव, रोकथाम की जानकारी, साथ ही खरपतवार नियंत्रण की जानकारी भी दी गई है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। किसान साथियों, प्याज की फसल में इसके अलावा कंद के आकार में वृद्धि लाने के लिए भी आपको सही समय पर पोषक तत्वों और उर्वरकों का उपयोग करना आवश्यक होता है। तो आइए जान लेते हैं कि कंदों के आकार में वृद्धि के लिए आपको कौन-कौन से कार्य करना चाहिए। जब आपकी फसल 40 से 45 दिन की हो जाती है तब आपको 35 किलोग्राम यूरिया प्लस 5 किलोग्राम जिंक को 33% का उपयोग करें। जब फसल आपकी 50 से 55 दिन की हो जाती है तब आपको 1 किलोग्राम एन पी के जीरो बावन चौंतीस को तीन सौ एम एल और उसके साथ में तीन सौ एम एल इफ्को सागरिका को 150 लीटर पानी में प्रति एकड़ के अकॉर्डिंग छिड़काव करना चाहिए। जब आपकी फसल 60 से पैंसठ दिनों की हो जाती है तब प्रति एकड़ आपको एक किलोग्राम एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस और चार सौ से पाँच सौ ग्राम बोरोन बी ट्वेंटी को एक सौ पचास से दो सौ लीटर पानी के अकॉर्डिंग मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। जब आपकी फसल 70 से 75 दिन की हो जाती है तब आपको प्रति एकड़ खेत में 60 से 90 एम एल लिहोसिन और एक किलोग्राम एन पी के जीरो जीरो पचास को एक सौ लीटर पचास लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करना चाहिए।
पाला पड़ते समय पाले से फसल को बचाने के लिए मानसून विभाग से पाला पड़ने की चेतावनी यदि दी गई है तो आपको फसलों में हल्की सिंचाई करना चाहिए, जिससे खेत का तापमान शून्य से नीचे नहीं गिरेगा, फसलों में पाला से बचाव हो जाएगा। इसके अलावा आप खेत के पास धुआं भी कर सकते हैं। रासायनिक उपचार के लिए आप पाला पड़ने की संभावना होने पर गंधक अम्ल 0.1% घोलकर छिड़काव करना चाहिए। इसके लिए आपको एक लीटर गंधक अम्ल को 1000 लीटर पानी में घोलकर एक हेक्टेयर क्षेत्र में छिड़काव करना चाहिए। ध्यान रखें कि पौधों पर घोल का छिड़काव अच्छी तरह से हो जाए। इसके अलावा इसका असर जो रहता है वो दो सप्ताह तक रहता है। यदि इसके बाद भी आपके शीतलहर की संभावना या पाले की संभावना बनी रहती है तो पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में आप दोबारा छिड़काव कर सकते हैं।
किसान भाइयों, उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी सही तरीके से समझ में आई होगी। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो आने वाले वीडियो हैं उनके नए नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहे। मिलते हैं ऐसी रोचक जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।